आपने देखा कि चिंटू की शैतानियों से परेशान होकर उसके पापा उसे घर से बाहर निकाल देते हैं। फिर चिंटू दुखी होकर कहीं एक पेड़ के नीचे जाके बैठ जाता है और वहीं पे एक रहस्यमय आदमी आके उसे अपने साथ ले जाना चाहता है, लेकिन चिंटू नहीं जाता है। अब देखिए आगे।
बॉस इसको एक डांट से तो कुछ नहीं हुआ, दूसरी डांट यूज करूं क्या?
हाँ करो ना।
सर कुछ होगा तो नहीं?
अरे नहीं होगा, तुम करो बस।
ठीक है।
मुझे कोई प्यार नहीं करता, मुझे पापा भी प्यार नहीं करते, मुझे मेरी मम्मी भी प्यार नहीं करती।
कोई बात नहीं चिंटू, सब ठीक हो जाएगा, चलो मेरे साथ।
चिंटू को मैंने ज़्यादा तो नहीं बोल दिया, कहीं वो ज़्यादा दूर ना चला जाए गुस्से में, मुझे उसे लेके आना होगा।
हेलो, मुझे अपने बच्चे की मिसिंग की रिपोर्ट लिखवानी है।
आप उसकी फोटो पुलिस स्टेशन लेकर आ जाइए।
ठीक है, मैं आता हूँ।
Welcome Chintu, तुम्हारा स्वागत है।
अरे चिंटू, चिंटू रुको।
नहीं नहीं चिंटू, चिंटू, चिंटू रुको, चिंटू, चिंटू रुको, चिंटू हम आर्मी में, आर्मी में। हाँ हाँ, इंडियन आर्मी सल्यूट। <laughs>
चिंटू तुम्हें पता नहीं है तुम कितने अद्भुत बच्चे हो।
मैं अद्भुत नहीं हूँ, मैं सबसे बेकार और सबको परेशान करने वाला बच्चा हूँ।
किसने बोला?
मेरे पापा बोलते हैं।
नहीं चिंटू, तुम तो एक ऐसे बच्चे हो जो इस पूरी दुनिया को बदल सकता है।
सच में मुझसे पहली बार किसी ने इतनी अच्छी बात बोली है।
चलो चिंटू, अब मैं तुम्हें बताऊंगा हम दोनों मिलकर दुनिया कैसे बचाएंगे। आओ।
अंकल आपके जो ये रंग बिरंगे बाल हैं, अगर मैं इनको खा लूंगा तो मेरा चेहरा भी रंग बिरंगा हो जाएगा क्या?
बेटा तू बचपन से ही ऐसी बातें करता है क्या?
अभी तो मैं बचपन में ही हूँ ना अंकल।
अरे हा हा हा।
ओ वाह, आपकी कितनी बड़ी लैब है अंकल।
ये है मेरी साइंस लैब जहाँ पे मैं एक्सपेरिमेंट करता हूँ। चिंटू उधर बैठो।
हाँ बताओ अंकल।
इधर देखो चिंटू। चिंटू तुम सोच रहे होगे मैं तुम्हें इन बच्चों की क्लिप्स क्यों दिखा रहा हूँ। ये है हमारे आर्मी प्रोफेशनल्स के बच्चे। इन लोगों ने हमें अपने बच्चे देश की सेवा के लिए समर्पित कर दिए हैं। चिंटू हम तुम्हारा ब्लड यूज करके एक सुपर पावर सीरम बनाएंगे, जिस सीरम को पी के इन बच्चों के अंदर भी तुम्हारी तरह सुपर पावर आ जाएंगी। फिर ये अपनी सुपर पावर्स की मदद से हमारे देश पे आने वाले हर एक खतरे का सामना करेंगे और हमारे देश की रक्षा करेंगे। चिंटू।
लेकिन इस प्रोजेक्ट के लिए आप बच्चों को ही यूज़ क्यों कर रहे हो?
बहुत अच्छा सवाल चिंटू, बच्चे ही क्यों? बच्चे हमने सुपर पावर सीरम प्रोजेक्ट के लिए इसलिए यूज करें क्योंकि बच्चे बहुत फ्लेक्सिबल और फास्ट होते हैं। इस सुपर पावर सीरम का उनके ऊपर बहुत अच्छा असर होगा चिंटू।
ओ अच्छा, मेरा यूज़ करके आप इन बच्चों को सुपर पावर दोगे, फिर ये हमारे देश को बचाएंगे। ठीक है अंकल, मैं समझ गया, मैं देश की मदद करने के लिए तैयार हूँ।
अरे वाह Chintu, thank you so much हमें समझने के लिए। राहुल, चिंटू के सैंपल लेना स्टार्ट करो, मैं उसे बाहर भेज रहा हूँ। अंकल अगर मैं आपकी लैब में आग लगा दूं तो क्या होगा? <laughs> अरे चिंटू, अगर तुम मेरी लैब में आग लगा दोगे तो हम देश को कैसे बचाएंगे? अरे हाँ अंकल, मैं सैंपल देने जाता हूँ, है ना? <laughs>
आओ चिंटू, तुम्हारा सैंपल लेते हैं।
ठीक है। <laughs>
चिंटू, इस कुर्सी पे बैठो।
ठीक है। <laughs>
चिंटू, तुमको सुई से डर तो नहीं लगता?
सुई? आप तो तलवार भी मेरी चूतड़ में घुसा दोगे तो भी मुझे कुछ नहीं होगा। <laughs>
अरे वाह मेरे सुपर हीरो।
चिंटू, मैंने तुम्हारा सैंपल ले लिया है, तुम्हारा काम बस इतना ही था। अब बताओ आगे क्या करना है।
अंकल, मेरे पापा ने तो मुझे घर से बाहर निकाल दिया, क्या मैं आपके घर पे रह सकता हूँ?
अरे हाँ चिंटू, बिल्कुल रह सकते हो। और अभी एक मिनट रुको। चिंटू,
लो तुम्हारे लिए बहुत सारे खिलौने, तुम इस घर में रह भी सकते हो और इन खिलौनों के साथ खेल भी सकते हो।
ओ वाह, इतने सारे खिलौने! अंकल मैं इतने सारे खिलौने से खेलूंगा थोड़ी, मैं तो इन सारे खिलौनों में आग लगा के इतनी भसंड गर्मी में इनसे हाथ सेकूंगा। <laughs>
अरे चिंटू, तेरे को जो करना है तू वो कर, आज तू आजाद है।
इस बेचारे चिंटू को भी नहीं पता है कितना अद्भुत बच्चा है और ये देश के लिए कितना बड़ा काम करने वाला है। चलो अभी मैं चलता हूँ, डॉक्टर को सैंपल दे के आता हूँ। Sir. Okay doctor, next step क्या है?
तुम्हारा काम यहीं तक था, अब मैं चिंटू के सैंपल से सुपर हीरो सीरम बनाऊंगा। Okay Rahul, you can go now.
Do let me know if you need something. अरे यार, डॉक्टर को ये बताना तो भूल गया कि चिंटू को मैंने अपने घर पर रख लिया है। चलो बता के आता हूँ।
आता हूँ।
Hello inspector Arvind.
हाँ जी बताइए।
मुझे चिंटू की रिपोर्ट लिखाए हुए चार दिन से ऊपर हो गए हैं आपके पुलिस स्टेशन में। मुझे तो लगता है आप सीरियसली इस चीज़ पे काम भी नहीं कर रहे हैं।
आपको अभी पता नहीं है शहर की हालत कितनी खराब है। आप न्यूज़ चैनल देखिए एक बार। आप टेंशन मत लीजिए, हम आपके बेटे चिंटू को जल्दी ढूंढ लेंगे।
मुझे नहीं लग रहा कि आप कोशिश कर भी रहे हैं। अब मुझे ही कुछ करना पड़ेगा अपने बेटे के लिए।
अरे आप कुछ मत करिएगा, सुनिए। देखूं तो सही आखिर शहर में हो क्या रहा है।
बहुत बड़ी न्यूज़, शहर में दो सुपर किड्स ने आतंक मचा रखा है। वो देश के हर एक कोने से सुपर सीक्रेट्स फाइल्स को चुरा के पता नहीं कहाँ ले जा रहे हैं।
चिंटू, कहीं तू तो इस सब में शामिल नहीं है? बच्चों तुमने इस बच्चे को कहीं देखा? बच्चों तुमने इस बच्चे को कहीं देखा? भैया आपने बच्चा कहीं जाते हुए देखा?
हाँ, शायद ये खंडर की तरफ गया था।
खंडर?
हाँ।
ओ thank you भैया, thank you thank you. रुक जाओ तुम लोग, मैं तुम दोनों को अब इस शहर में और तबाही नहीं मचाने दूंगा।
चिंटू हट जाओ हमारे सामने से।
नहीं मैं नहीं हटूंगा।
अच्छा नहीं हटोगे?
हाँ।
हम्म, मेरे कुछ नहीं होगा। अब चख मेरे आयरन पंच का स्वाद।
चिंटू बेटा, चिंटू बेटा, चिंटू, चिंटू किसने करी तेरी ऐसी हालत? मुझे बता बेटा, बेटा किसने करी तेरी ऐसी हालत?
पापा आपने तो मुझे घर से बाहर निकाल दिया, आप तो मुझसे प्यार भी नहीं करते हो। <laughs>
नहीं बेटा ऐसा नहीं बोलते बेटा, मैं तुझसे बहुत प्यार करता हूँ चिंटू।
है पापा सच्ची? पापा सही में प्यार करते हो आप मुझसे?
हाँ चिंटू मैं तुझसे बहुत प्यार करता हूँ, अब तुझे कभी नहीं छोड़ूंगा, ठीक है?
ठीक है पापा। <laughs>
चल चिंटू बेटा अब घर चलते हैं ना। अच्छा अच्छा अभी नहीं पापा, एक काम बाकी है। <laughs> क्या हुआ?
मैं आपको बताता हूँ। <laughs> पापा आप उधर जाना, मैं इधर जाता हूँ, ठीक है?
ठीक है बेटा। हाँ बेटा।
बताओ सुपर सीक्रेट फाइल किधर है?
जल्दी बताओ, तीन तक काउंट करूंगा नहीं तो तुम्हारी गर्दन तोड़ दूंगा। तीन दो एक।
बेटा आराम से चिंटू।
अब तुम दोनों को मैं तुम्हारे घर छोड़ के आऊंगा। <laughs> अब ये टेलीपोर्ट होके मेरे पीछे आएगा, मुझे ध्यान रखना होगा। <laughs>
ये चिंटू,
ये बेहोश कैसे हो गया?
क्योंकि अब ये वीक हो चुका है और इसको फिर से जगने के लिए सुपर हीरो सीरम की जरूरत है। और सुपर हीरो सीरम किसके पास है? चिंटू के पास।
ये तुम्हारे पास कैसे आया?
अब तेरी बारी बेहोश होने की। <laughs> अब कोई फायदा नहीं है। <laughs>
चिंटू यस।
अब पापा पुलिस को कॉल करके इन बच्चों को उनके घर पहुंचवा देना, ठीक है?
ठीक है बेटा मैं करवा दूंगा ये काम।
और अब मैं एक आखिरी काम पूरा करके आता हूँ। <laughs> आपको नहीं पता आपके बेटे का नाम क्या है?
बेटा आराम से जाना, ठीक है?
<laughs>
Chintu the don.
Uncle.
<laughs> मुझे पता था तुम जरूर आओगे, लेकिन मुझे रोक नहीं पाओगे।
आपने मेरा गलत फायदा उठाया और उन सारे बच्चों के साथ भी गलत किया, अब आपको रोकना होगा।
<laughs> अब मैं बन गया हूं तुमसे दस गुना ताकतवर चिंटू। चिंटू अब तू नहीं बचने वाला। हाँ, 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 हाँ।
चिंटू क्या हो गया तुम्हें? मुझे पता थी चिंटू तुम ऐसे मुकाबला इससे नहीं कर पाओगे, इसलिए मैं तुम्हारे लिए सुपर पावर सीरम लाया हूँ, इससे पी लो जिससे तुम्हारे अंदर बहुत सारी ताकत आ जाएगी।
चिंटू पी लो जल्दी। चिंटू उठो, चिंटू उठो, उठो।
अब मेरे अंदर तुझसे सौ गुना ज्यादा पावर आ गई है डॉक्टर।
इतनी पावर कैसे आई चिंटू?
अब हमें घर चलना होगा। पापा, पापा ये अंकल को क्या हो गया पापा?
तू टेंशन मत ले बेटा, मैं सब कुछ देख लूंगा।
अगर मैं इन सारे टायरों की हवा अपने पेट में भर लूं तो मैं पैराशूट की तरह आसमान में उड़ जाऊंगा। <laughs>
बचाओ बचाओ बचाओ।
अरे अंकल क्या हुआ?
बेटा बैंक में बहुत सारे लोगों ने कब्जा कर लिया है।